हेलो स्टूडेंट्स, हम chapter beta and gamma function start कर चुके हैं और इस वीडियो में हम गामा फंक्शंस के बारे में समझना चाहेंगे कि गामा फंक्शन होता क्या है। तो आपके पास एक इंटीग्रल होता है ज़ीरो से इन्फिनिटी ई की पावर माइनस एक्स और एक्स की power n minus one d x. इस तरह का जो इंटीग्रल होता है इसको कहते हैं हम गामा फंक्शन, और इसको डिनोट किस तरीके से करते हैं, ये तरीका होता है इसको डिनोट करने का। जो सिंबल है ये गामा का सिंबल है। तो ये हो गया हमारे पास एक गामा फंक्शन, ठीक हो गया। अब इन गामा फंक्शंस की कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, जैसे कि कि गामा वन ये कितना होता है हमें ये जानना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो इंटीग्रल दे रखा है गामा फंक्शन का, इसमें n की जगह हम वन पुट कर देते हैं। तो यहाँ भी वन पुट करेंगे तो यहाँ पर भी वन पुट करना पड़ेगा। तो ज़ीरो से इन्फिनिटी ई माइनस एक्स, यहाँ वन पुट करूँगा तो x की power one minus one, x की पावर ज़ीरो हो जाएगा, जो कि वन होता है, तो खाली यही बच गया हमारे पास। अब इसका इंटीग्रेशन करते हैं तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हो जाएगा e minus x over minus one zero से इन्फिनिटी। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं minus one one over e x zero to infinity. अब माइनस वन को बाहर ही रहने देते हैं। पहले अगर मैं यहाँ इन्फिनिटी पुट करूँगा तो ई इन्फिनिटी इन्फिनिटी ही होता है, तो वन ओवर इन्फिनिटी कितना हो गया, ज़ीरो। फिर अगर मैं ज़ीरो पुट करूँगा, ई ज़ीरो कितना होता है, वन होता है, वन ओवर वन वन हो गया। अब इसको सॉल्व करूँगा तो वन आएगा। इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास जो गामा वन है वो वन के ही इक्वल होता है। तो एक तो हमने ये देख लिया। अगली हमें एक फंडामेंटल <clears throat> एक फंडामेंटल प्रोडक्ट ऑफ हमें गामा एन निकालना है। मतलब कि जो गामा एन होता है ये एन माइनस वन का फैक्टोरियल होता है। हमें ये चीज़ यहाँ पर प्रूफ करनी है। या तो ये चीज़ प्रूफ कर लेते हैं या फिर ये चीज़ प्रूफ कर लेते हैं n minus one gamma n minus one. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आगे बार बार यूज़ होगा, इसलिए हम इस वीडियो में इसका प्रूफ भी देख लेते हैं कि इससे हम ये चीज़ कैसे प्रूफ करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम जो गामा एन है इसका इंटीग्रल देखेंगे, जो होता है ज़ीरो से इन्फिनिटी ई की पावर माइनस एक्स, एक्स की power n minus one d x. अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, आइलेट्स रूल अप्लाई करते हैं। इसके लिए इसको फर्स्ट मान लेते हैं, इसको सेकंड मान लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो x है, x की पावर n माइनस वन, ये बाहर आ जाएगा और हमारे पास इसका इंटीग्रेशन होगा जो कि होगा e minus x over minus one, और लिमिट हमारे पास होगी ज़ीरो से इन्फिनिटी।
ठीक हो गया यहाँ पर। इसके बाद माइनस इंटीग्रेशन ज़ीरो से इन्फिनिटी, अब हम इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो इससे क्या होगा, जो एन माइनस वन है वो आगे आ जाएगा, तो x की पावर हो जाएगा एन माइनस टू, और इसका इंटीग्रेशन होता है तो ये हो जाएगा e minus x over minus one d x. ये क्लियर हो गया होगा आपको। अब आपको पता है कि अगर मैं ये वाली वैल्यू इन्फिनिटी और ज़ीरो यहाँ पर पुट करता हूँ तो ये पूरा का पूरा ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ से कुछ भी नहीं मिलेगा हमें। तो सिर्फ अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ये माइनस यहाँ आ जाएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो मुझे मिल गया n minus one integration zero से इन्फिनिटी एक्स की power n minus two e की power minus x d x. ये क्लियर हो गया होगा आपको। अब आप ये देखें कि हमारे पास जो मैंने स्टार्टिंग में आपको गामा फंक्शन बताया था जो कि इस इंटीग्रल के बराबर होता है, अगर मैं इस एन की जगह यहाँ पर क्या लिख दूँ, इस एन की जगह लिख दूँ मैं एन माइनस वन, ध्यान से सुनना, मैं इसकी जगह एन माइनस वन रख दूँ तो फिर यहाँ पर भी मुझे एन माइनस वन रखना पड़ेगा। तो यहाँ एन माइनस वन रखने पर यहाँ एन माइनस वन रखूँ तो ये एन माइनस टू हो जाएगा। तो सीधी सी बात है, ज़ीरो से infinity e minus x, x की पावर एन माइनस टू जो है इक्वल होता है गामा एन माइनस वन के। तो यही चीज़ तो हमारे पास ये बना है, तो ये हो जाएगा हमारे पास एन माइनस वन, ये हो जाएगा हमारे पास गामा एन माइनस वन। तो गामा एन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो एक हिस्सा तो मैंने ये दिखा दिया आपको, ठीक हो गया, ये एक चीज़ समझ में आ गई होगी आपको। अब अगली चीज़ हमें क्या करनी है, हम मैंने आपको ये बताया ना, ये ये भी हमें दिखाना पड़ेगा यहाँ पर कि gamma n n minus one का फैक्टोरियल होता है। तो हम क्या करेंगे, इसी की मदद से, इसी की मदद से हम देखते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मेरे पास इसको फर्स्ट मान लेता हूँ और इसको ध्यान में रखें आप, ठीक है। इसी में मैं एन की जगह एन माइनस वन पुट कर देता हूँ हर जगह, तो क्या हो जाएगा, gamma n minus one equal to ये हो जाएगा एन माइनस टू और ये हो जाएगा हमारा एन माइनस टू। ये समझ में आ गया। अब ये गामा एन माइनस वन को अगर मैं यहाँ पर रख देता हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आएगा गामा एन, ये एन माइनस वन ऐसी रहेगा और इसकी वैल्यू मैंने ये निकाल रखी है, तो हो जाएगा n minus two gamma n minus two. ये समझ में आ गया होगा। ऐसे ही ये समझ में आ गया होगा। ऐसे ही अगर मैं इसमें एन की जगह एन माइनस टू पुट करूँ, एन माइनस टू, तो ये हो जाएगा हमारे पास एन माइनस थ्री, ये हो जाएगा हमारे पास एन माइनस थ्री। तो गामा एन माइनस टू की वैल्यू आ गई है। अगर मैं इसको यहाँ पर पुट कर दूँ तो मुझे गामा एन मिल जाएगा, पहले से एन माइनस वन है, एन माइनस टू भी पहले से है, और इसकी जगह हो जाएगा n minus three gamma n minus three.
अब आप ये देखें कि गामा एन जो है इसकी किस तरह से इसकी सीरीज चल रही है, n minus one, n n minus two, n minus three, इस तरह से चलती जा रही है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो गामा एन है अगर इस तरीके से चलता जाएगा n minus one, n minus two, n minus three, ठीक है, एक समय ऐसा आएगा कि ये हो जाएगा आपके पास एन माइनस वन और यहाँ पर भी ये हो जाएगा एन माइनस वन। ठीक हो गया। एन तक नहीं जा सकेंगे क्योंकि एन माइनस एन ज़ीरो हो जाएगा तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, तो एन से एक पहले वाली टर्म तक ही जाएंगे हम। तो अब आप ये देखिए हमारे पास क्या बन गया है, ये तो हो गया वन, ये भी क्या हो गया वन। तो आप देखिए n minus one, n minus two, n minus three, ये हो गया वन और ये हो गया गामा वन। ऊपर मैंने आपको बताया था कि जो गामा वन है वो वन के ही इक्वल होता है, यहाँ पर स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था। तो इसीलिए इसकी जगह अगर मैं वन रखूँ तो सिर्फ मेरे पास क्या रह गया, n minus one, n minus two, n minus three up to one. One मतलब वन से पहले क्या होगा, यहाँ टू होगा, थ्री होगा। तो अब आप देख सकते हैं ये जो पूरा का पूरा है ये एन माइनस वन का क्या हो चुका है, फैक्टोरियल। तो इसका मतलब हम ये भी समझ गए हैं कि गामा एन को हम एन माइनस वन का फैक्टोरियल भी रख सकते हैं। तो ये भी हमारे पास आ गया। एक इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी जब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, और बेसिक इंटीग्रेशन तो हमारे पास है ही, एक ये है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सब के सब जो है गामा फंक्शन से रिलेटेड है। क्वेश्चंस करने में इनकी बहुत हेल्प होगी, इनसे बहुत हेल्प मिलेगी हमें। तो इतना सब कुछ करने के बाद अब हमारे पास ये एक इंटीग्रल है, हमें प्रूव करना है कि ये इसके इक्वल है। ठीक हो गया। तो कैसे करेंगे, देखें इसमें अगर मैं ए की जगह वन पुट कर दूं, ए की जगह वन पुट कर दूं, तो ये वापस अब बिल्कुल वही चीज़ आ जाएगी जो हमने स्टार्टिंग में देखा था। स्टार्टिंग में बिल्कुल यही आ जाएगा। ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इसको सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए लेट कर लेते हैं कि लेट ए एक्स को जो है हम टी मान लेते हैं। ठीक है, हमने ए एक्स को अपनी तरफ से क्या मान लिया, टी मान लिया। तो ए डी एक्स इक्वल हो गया डी टी के, और डी एक्स यहाँ पर इक्वल हो गया डी टी ओवर ए के। ठीक, टी को ए एक्स मानने पर लिमिट में कोई भी यहाँ पर चेंज नहीं होगा, आप चेक कर सकते हैं। जीरो पुट करेंगे एक्स की जगह तो टी की वैल्यू भी जीरो, इन्फिनिटी पुट करेंगे एक्स की जगह तो टी की वैल्यू भी इन्फिनिटी, तो लिमिट में कोई चेंजेस नहीं आएंगे। तो अब हमारे पास ये क्या हो जाएगा, जीरो से इन्फिनिटी ई की पावर माइनस टी हो जाएगा, और यहाँ जो x है, x को हटाकर क्या लिखना है हमें, ए एक्स की power n minus one d x. ये क्लियर हो गया होगा आपको। ठीक है, नहीं यह ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, हमें x की जगह पुट करना है ना, हमें x की जगह करना है, तो यहाँ x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, t over ए, x की जगह t over ए ना, दोबारा देखना पड़ेगा यहाँ पर फिर से। तो ज़ीरो से इन्फिनिटी e की पावर माइनस टी, x की जगह क्या पुट करेंगे, t over ए की पावर n minus one, और डी एक्स की जगह हमें पुट करना है डी टी ओवर ए। ये क्लियर हो गया होगा आपको। बस अब तो चीज़ें सिंपल हो गई हैं। ज़ीरो से इन्फिनिटी ई माइनस टी, ये ऊपर हो गया टी की पावर एन माइनस वन, नीचे हो गया ए की power n minus one multiply a, जो कि हो गया ए की पावर एन डी टी। ये समझ में आ गया। अब इस ए एन को बाहर ले लो तो वन ओवर ए एन बाहर आ गया, अंदर बचा ज़ीरो से इन्फिनिटी, क्या बचा E T E minus T, T की power n minus one D T. आप चाहें तो टी वेरिएबल को एक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो one over A N zero से इन्फिनिटी ई की पावर माइनस एक्स और एक्स की power n minus one D T हो जाएगा। और आपको पता है इसको गामा एन बोलते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा gamma n over A N. तो आप ये देखें, हमें ये चीज़ प्रूव करनी थी तो हमने ये चीज़ प्रूव कर ली, ठीक है। तो इस तरीके से GAMMA FUNCTION से रिलेटेड हमने बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पर डिस्कस कर लिया है।